नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। कुछ आपको केमिकल्स अपने घर में ही मिलते हैं ऐसे, जिनके बारे में शायद आपको सही से बोध नहीं होता है कि ये आपके लिए हानिकारक हैं। तो हम कुछ ऐसे ही केमिकल्स के बारे में बात करेंगे जो कि बहुत ही कॉमनली आपको अपने घर में मिलते हैं, लेकिन आपको शायद ये ना पता हो कि आपको इस तरीके के केमिकल से दूरी बना के रखनी है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपकी प्रेगनेंसी की सेफ्टी के लिए। नंबर वन पे दोस्तों हम बात करेंगे नैप्थलीन बॉल्स की। नैप्थलीन बॉल्स क्या होते हैं कि जो भी आप अपने कपड़ों को कभी स्टोर करते हैं तो वहाँ पर नैप्थलीन बॉल डाल देते हैं ताकि आप अपने कपड़ों को सुरक्षित रख सकें कॉकरोचेस से या फिर कीड़ों से। और नैप्थलीन बॉल का हम प्रयोग कई बार अपने वॉशरूम्स में भी करते हैं। तो दोस्तों नैप्थलीन बॉल जो है, इसकी जो स्मेल होती है वो कहीं ना कहीं पे आपके लिए सिर दर्द का कारण बन सकती है। कुछ केसेस में आपको वॉमिटिंग भी हो सकती है। तो कोशिश करें कि कभी भी आप नैप्थलीन बॉल का प्रयोग कर रहे हैं तो अपने हाथों को धो लें, उसके बाद उनको कभी स्मेल करने की कोशिश ना करें, क्योंकि जो इसकी स्मेल है ये आपको इस तरीके की प्रॉब्लम्स दे सकती है। दूसरी बात करेंगे हम दोस्तों, जो क्लीनिंग के जो प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे कि टॉयलेट क्लीनिंग के प्रोडक्ट होते हैं, या फिर घर में भी हम कुछ अपने मिरर्स को या फिर टीवी स्क्रीन्स को क्लीन करने के जो प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, उनमें भी काफ़ी ऐसे केमिकल्स होते हैं जिनकी स्मेल हमको शायद पसंद ना आए। प्रेगनेंसी में अक्सर ये होता है कि स्मेलिंग पावर बढ़ जाती है, जिससे कि जब कोई तेज स्मेल होती है तो इस तरीके की स्मेल से आपका जी मचला सकता है, आपको उल्टी हो सकती है। तो इस तरीके के क्लीनिंग प्रोडक्ट्स को भी आप अवॉइड करें। अगले प्रोडक्ट की जो हम बात करेंगे वो है, घर में हम लोग मॉस्किटो रेपेलेंट मशीन का यूज़ करते हैं, जिसमें कि एक केमिकल होता है जो कि एक धुएं में कन्वर्ट होकर मॉस्किटोज को भगाता है। तो जब भी हम कभी ऐसे ऑल आउट या फिर गुड नाइट मशीन का प्रयोग कर रहे हों तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हमारा जो कमरा है, जिस कमरे में ये मशीन को प्रयोग हम कर रहे हैं, वो क्रॉस वेंटिलेटेड हो, मतलब कि हवा आ भी रही हो और जा भी रही हो। क्योंकि अगर इस तरीके की मशीन का प्रयोग एक बंद कमरे में करा जाएगा तो जो उस कमरे के अंदर जो केमिकल की जो फ्यूम्स हैं उनकी कंसंट्रेशन बहुत बढ़ जाएगी, और उसी केमिकल के एनवायरनमेंट में जब एक गर्भवती महिला सांस लेती है तो उसको अनेकों परेशानी हो सकती है। साथ ही में आपको हमेशा इस तरीके की मशीन को थोड़ा सा दूर लगाना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा पास जाना भी इस तरीके की मशीन के सही नहीं माना गया है। नेक्स्ट जो आइटम है वो है पेंट। दोस्तों पेंट के अंदर भी कुछ इस तरीके के केमिकल्स होते हैं जिसकी खुशबू आपको प्रेगनेंसी के दौरान परेशान कर सकती है। आपको सरदर्द हो सकता है या फिर आपका जी मचला सकता है। तो कभी भी आपके घर में पेंट हो रहा हो तो कोशिश ये करें कि आप इस तरीके की जगह पे ना जाएं, और कम से कम प्रेगनेंसी के दौरान तो पेंटिंग को आप अवॉइड करवाएं, क्योंकि पेंटिंग की जो दुर्गंध होती है ये बहुत ज़्यादा तीव्र होती है और इस तरीके की स्मेल से डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम हो सकती है। उसी तरीके से दोस्तों जो नेल पॉलिश आप यूज़ करते हैं उसके अंदर भी एक केमिकल पाया जाता है जिसे बोलते हैं फॉर्मेल्डिहाइड। ये आपको और भी तरह के कॉस्मेटिक्स में मिलता है, जिससे कि आपको स्किन इरिटेशन भी हो सकता है। तो कोशिश ये करें कि नेल पॉलिश का प्रयोग आप कम से कम करें, तो ये आपके लिए सही रहेगा। इसके अलावा दोस्तों प्रेगनेंसी में आप कोशिश करें कि कभी भी आप पेस्ट कंट्रोल वाले काम ना करवाएं, क्योंकि पेस्ट कंट्रोल जब पूरे घर में होता है तो इतने सारे केमिकल्स का यूज़ किया जाता है कि उन केमिकल्स के ट्रेसेस बाद में भी रहते हैं, जो कि आपकी प्रेगनेंसी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं माने जाते हैं। तो इन सब चीज़ों से सावधान रहना है प्रेगनेंसी के दौरान। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।